नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का वाईफाई ध्यान यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे TGT PGT के बारे में, खुशखबरी को लेकर, बड़ी खुशखबरी के बारे में, जो कि संबंधित है TGT PGT 2021 को लेकर। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के द्वारा जल्द ही TGT PGT के छात्रों के लिए बड़ी खुशखबरी दी जा रही है, जिसको आप सभी यहां पर देख भी सकते हैं। साक्षात्कार के साथ अंतिम परिणाम की ओर पीजीटी भर्ती। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने साक्षात्कार के साथ प्रवक्ता सवार पीजीटी भर्ती पूरी करने की ओर कदम बढ़ा दिए हैं। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर यह भर्ती 31 अक्टूबर तक पूरी करने की कोशिश में चयन बोर्ड ने पीजीटी की लिखित परीक्षा का परिणाम टुकड़ों में जारी किया। कुल 23 विषयों में 12 विषयों का परिणाम घोषित करने के बाद मंगलवार से साक्षात्कार शुरू करा दिया, जबकि 11 विषयों की लिखित परीक्षा का परिणाम आना अभी बाकी है। तय समय में भर्ती पूरी करने की रणनीति के तहत पहले हुई टीजीटी परीक्षा का परिणाम भी विलंबित किया गया है। 17 और 18 अगस्त को दो पदों के लिए हुई पीजीटी से पहले 7-8 अगस्त को 12,603 पदों के लिए प्रशिक्षित स्नातक शिक्षकों की परीक्षा हुई थी। टीजीटी भर्ती में साक्षात्कार नहीं होना है, इस कारण पीजीटी भर्ती परीक्षा में जिन 12 विषयों की उत्तरमाला पर आई आपत्तियों का निस्तारण विषय विशेषज्ञों ने कर दिया था, उनका परिणाम अन्य विषयों में आपत्ति निस्तारण किए जाने का इंतजार किए बिना ही घोषित कर दिया गया है। टीजीटी का जो परिणाम है वह इस सप्ताह के अंत तक जारी कर दिया जाएगा। वहीं पीजीटी का जो परिणाम है वह 10 अक्टूबर तक जारी हो जाएगा। तो जैसा कि आपने देखा, चयन बोर्ड की ओर से जल्द अब इस भर्ती को संपन्न किए जाने को लेकर अंतिम रूप दिया जा रहा है। बाद में एक नई भर्ती भी आपको देखने के लिए मिलेगी, तो अपनी तैयारी को लगातार करते रहिए। वीडियो को लाइक, साथ में शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। पूरा वीडियो सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।